हेलो फ्रेंड्स, तो finally Amazon India ने अनाउंसमेंट कर ही दिया। मैंने एक वीडियो बना के आपको बताया था कि Amazon India में सेल्स तो हो रही हैं, लेकिन जो लोग इजी शिप से सेल कर रहे हैं उनका जो हैंडलिंग टाइम है, भले उन्होंने जीरो डे सेट करके रखा हुआ है, बट उनको ज़्यादातर जो ऑर्डर्स मिल रहे हैं अगर वो एक्सपीडाइटेड नहीं हैं तो उनका जो टाइम उनको दिया जा रहा है वो तीन से चार पाँच दिन तक का दिया जा रहा है। तो सेलर्स निराश हो रहे हैं कि जब हम सेम डे ऑर्डर को डिस्पैच कर सकते हैं और हमने सेटिंग में जीरो डे किया हुआ है तो मुझे तीन से पाँच दिन आप क्यों दे रहे हैं। लेकिन Amazon इसमें कुछ भी बताने को तैयार नहीं था और इससे बड़ी मुसीबत उन सेलर्स को आ रही थी या आ रही है जो fba से सेल करते हैं, मींस Amazon फुलफिलमेंट सेंटर्स के थ्रू वो अपना आइटम कस्टमर्स को शिप कराते हैं। तो finally Amazon ने ये जो कुछ भी चल रहा था उसको डिस्क्लोज किया और एक बड़ा अनाउंसमेंट कर दिया है। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिए, वीडियो को LIKE एंड SHARE जरूर करिएगा। सबसे पहले बात करते हैं Amazon India जो इस फेस्टिव सीजन में अच्छे ऑर्डर्स लेके आ रहा है। बहुत सारे बड़े सेलर्स इसका फायदा उठा रहे हैं, लेकिन बहुत सारे small and medium scale businessman या ऑनलाइन सेलर्स ऐसे भी हैं जो इसका फायदा उठा ही नहीं पा रहे हैं। उनके पास उनकी इन्वेंट्रीज तो हैं बट वो उसको सेल नहीं कर पा रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है समझ लेते हैं। देखिए, अगर आप Amazon FBA का यूज करते हैं, means fulfilment by Amazon, means आप अपने आइटम्स खुद ना शिप करके Amazon के यहाँ रख देते हैं, उनके एफसी में रख देते हैं और फिर आपका काम खत्म, सारा काम आपके लिए Amazon India करता है। लेकिन हुआ क्या कि जैसे ही फेस्टिव सीजन का दौर स्टार्ट हुआ, Amazon FBA के जो अपॉइंटमेंट्स थे वो मिलना ही बंद हो गए, सारे के सारे फुल शो होने लगे। अब सेलर्स को लगा कि चलो हो सकता है दो चार दिन की बात है, ये सारी चीज़ें सही हो जाएं, लेकिन वो सही होने के बजाय जो अपॉइंटमेंट उनको छः दिन सात दिन बाद का मिल रहा था और वो सोच रहे थे चलो हो सकता है सही हो जाए, वो दस से पंद्रह दिन बाद का मिलने लगा और ऐसा समय भी आया कि अपॉइंटमेंट मिलना ही बंद हो गया। ये हाल ऐसा हो गया जैसा पहले तत्काल कोटे के टिकट लेने का होता था। बहुत सारे ऑनलाइन सेलर्स पूरी रात जग रहे हैं और वो रात को बारह बजे से लेके सुबह छह बजे के बीच छोटे-छोटे शिपमेंट बना के ट्राई करते रहते हैं, लगातार क्लिक करते रहते हैं कि उनको किसी एफसी में कोई अपॉइंटमेंट तो मिले। उसके बाद वो निराश हो जाते हैं, फिर वो Amazon India सेलर सपोर्ट को इन्फॉर्म करते हैं, वहां भी उनको कोई मदद नहीं मिलती है। तो finally एक तरफ amazon ये कह रहा है कि आप अपने प्रोडक्ट को डील में लेके आइए, आपकी सेल 3 गुना बढ़ जाएगी। दूसरी तरफ amazon ये भी कह रहा है कि आप कूपन्स रन करिए और बहुत सारे आइटम्स आप हमारे fba सेंटर में भेज दीजिए, आपकी सेल्स बढ़ रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ वो आइटम्स Amazon India पहुंच ही नहीं पा रहे हैं या उनके fba सेंटर में पहुंच ही नहीं पा रहे हैं क्योंकि कोई अपॉइंटमेंट ही नहीं है। तो एक तरफ तो डील में आइटम इनरोल कर दो और दूसरी तरफ वो आइटम आप एफसी पहुंचा ही ना पाओ, तो डील में आइटम इनरोल करने का फायदा ही क्या हुआ। तो लोगों ने ये कहा तो फिर भाई डील बंद कर देनी चाहिए, क्योंकि फिर हम अगर अपने आइटम्स डील में लगा लेंगे, एक तो उसमें प्राइस कम देना होता है तो वो फटाफट बिक के ख़त्म हो जाएंगे, दूसरी तरफ हम आइटम अपने भेज ही नहीं पा रहे हैं, तो ज़्यादा अच्छा है ना कि आइटम्स को नॉर्मल प्राइस पे बेचो, डील से हटा लो, कुछ ना कुछ तो बचेगा ही बचेगा। तो बहुत सारे सेलर्स इस थ्योरी पे चलने लगे या इस प्रिंसिपल पे चलने लगे, और जो इजी शिप से सेल कर रहे हैं उनकी हालत और ख़राब है। एक तो उनको विजिबिलिटी लो मिलती है एज कंपेयर टू fba, दूसरे उनका जो आइटम है जो वो, अ, जीरो डे में शिप करना चाहते हैं, उन्होंने सेटिंग भी जीरो डे करके रखी हुई है, उनको 3 से 5 दिन का शिपिंग टाइम मिल रहा है। अब 5 दिन बाद कोई उसको आपके यहाँ पिकअप करने आए या ना आए, उसके बाद वो 4-5 दिन ट्रैवल करेगा, इन ट्रांजिट होगा, देन वो कस्टमर तक डिलीवर होगा, उसके बाद 7 से 15 दिन के बीच जो भी आपका, आ, टीयर है उस पर डिपेंड करके आपको पैसे दिए जाएंगे। तो ये बहुत लॉन्ग साइकिल हो रही है। मीन्स एक तरफ आपकी इन्वेंट्री भी फंस रही है, दूसरी तरफ आपकी पेमेंट भी काफी टाइम तक होल्ड हो रही है। अब finally Amazon India ने एक न्यूज सेक्शन में अनाउंसमेंट कर दिया है, उसमें उन्होंने साफ लिखा है कि जो अपॉइंटमेंट्स नहीं मिल रहे हैं या प्रॉब्लम्स हैं, आइटम्स रिसीव नहीं हो रहे हैं, उसके पीछे का अब रीजन क्या है। अभी तक amazon कुछ भी नहीं बोल रहा था, इवन सेलर सपोर्ट एम्प्लॉइज तक को भी इंस्ट्रक्शन नहीं दिया गया था कि सेलर्स को बताना क्या है। कुछ लोग तो कह रहे थे सर अपॉइंटमेंट तो मिल रहा है, शायद आपको ना मिल रहा हो। अब finally Amazon India ने यह कह दिया है कि भाई उनके पास लोड बहुत ज़्यादा हो गया है, बहुत सारा आइटम आके रखा है जिसको इनबाउंड करना है, एफसी फुल होने को है, इसलिए अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा है। लेकिन आगे amazon ने इसमें यह भी लिखा है कि वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि 5 से 6 दिन बाद हम इसको रिजॉल्व कर पाएं। यही हाल फिलहाल इजी शिप का है। जितने इजी शिप सॉर्टिंग सेंटर्स हैं जहां पे amazon सॉर्ट करता है आपके शिपमेंट को और आगे भेजता है, वहां भी amazon ने स्टाफ्स को बढ़ाया है, रोटेशन बहुत तेजी से कर रहा है, जिससे जो आपका शिपिंग टाइम है जो 4 से 5 दिन, 3 दिन, 2 दिन मिल रहा है, उसको सेम डे किया जा सके। मतलब अब amazon काम तो कर रहा है लेकिन इस समय हैविली लोडेड है। तो ऐसे बड़े सेलर्स जो अपनी इन्वेंट्रीज महीने भर पहले ही फेस्टिव सीजन को ध्यान में रखते हुए fba सेंटर्स में रखवा दिए हैं, उनको तो इसका बहुत फायदा मिल रहा है। लेकिन जितने छोटे मतलब small and medium scale businessman जिनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो बहुत सारा आइटम एक बार में खरीद करके amazon एफसी में भेज दें, वो भी महीने दो महीने पहले, क्योंकि महीने दो महीने पहले भेजने में एक दिक्कत क्या है, एक तो आपका पैसा भी बहुत लगेगा, दूसरे आपका वो जो मनी है ना वो एक से दो महीने आप वहां पे रखोगे तब तक के लिए होल्ड रहेगा, रखने का आपको उसका रेंट भी देना पड़ेगा, पर क्यूबिक स्क्वायर फीट वाला जो आपका रेंट होता है वो तो आप उनको दोगे ही दोगे, FBA स्टोरेज फी जिसको हम बोलते हैं। उसके बाद फिर वो आइटम कब बिकेगा, कब आपको उसका पैसा मिलेगा, ये काफ़ी लॉन्ग साइकिल होती है। तो अगर आपके पास वर्किंग कैपिटल बड़ी नहीं है, अच्छी नहीं है, तो आप इतना अफोर्ड ही नहीं कर पाओगे। तो यही नुकसान हुआ एसएमबी का इंडिया के, जो इस फेस्टिव सीजन का फायदा नहीं उठा पा रहे हैं। और यही हाल फिलहाल कुछ ना कुछ flipkart का भी चल रहा है। flipkart भी ओवरलोड हो गया है। इवन flipkart तो अपना जो ग्रोसरी सेक्शन है ना वो बंद ही कर दे रहा है। Most of the times grocery को बंद करके कहता है कि अगले मिडनाइट में आप आइएगा खरीदने के लिए। बात समझ रहे हैं ना, मतलब एक बार की इतना इन लोगों को ऑर्डर मिलने लगा है कि एक तरीके से ये क्रैश कर जा रहे हैं, जिसका खामियाजा सेलर्स को उठाना पड़ रहा है। तो अगर आप इस फेस्टिव सीजन का फायदा उठाना चाहते हैं तो एक तरीके से आपके हाथ में अभी कुछ भी नहीं है, जब तक ये amazon flipkart जैसे marketplaces अपने आप को दुरुस्त नहीं कर लेते हैं। वैसे ये भी लगे हुए हैं, लेकिन इनको ये बात भी मालूम है कि महीने दो महीने की बात है, महीने डेढ़ महीने की बात है, उसके बाद उन सारे एम्प्लॉयज़ का होगा क्या जो यहाँ पे भर्ती किए जा रहे हैं। बात समझ रहे हैं, मैं उसको अपने मुंह से बोल नहीं सकता। तो इन कंपनीज को ये भी देखना है कि आगे ये स्टाफ जाएगा कहाँ, या जो एडिशनल सॉर्टिंग सेंटर्स वगैरह ये रेंट पे ले रहे हैं फिर वो आगे जाएंगे कहाँ, क्योंकि आगे तो नॉर्मल हो जाएगा। फिलहाल ये कंपनीज बैक एंड में इसको मैनेज कर रही हैं। अब देखना ये है कि Amazon India क्या पाँच से सात दिन बाद अपॉइंटमेंट देने को तैयार होता है, क्योंकि अभी मेन पीक तो आना बाकी है। तो अगर ऐसा होता है तो मैं आपको जरूर अपडेट करूंगा। उसके बाद अपने fba की अपॉइंटमेंट आप ले सकते हैं। वैसे आप ट्राई करते रहिएगा, कभी ना कभी रात बिरात कुछ छोटे शिपमेंट्स का अपॉइंटमेंट मिल जाता है, वो भी पाँच से आठ दिन बाद का। और अगर आप इजी शिप से सेल करते हैं तो आप भी रेडी रहिए, जो आपका हैंडलिंग टाइम है जो तीन से पाँच दिन हो रहा है, मे बी amazon उसको आगे एक से दो दिन कर दे। जीरो डे तो बहुत मुश्किल है, बट कम कर सकता है। तो जैसे कोई और अपडेट आता है मैं ज़रूर आपको इन्फॉर्म करूंगा। इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.